एमएलसी पुष्पराज उर्फ पम्पी जैन के यहाँ आपको बता दें कि हुई आयकर छापेमारी का रविवार को तीसरा दिन है और कन्नौज में जैन के अलावा इत्र कारोबारी मलिक मियां के ठिकानों पर भी आयकर विभाग की कार्रवाई जारी है और इन दोनों इत्र व्यापारियों के ठिकानों को आयकर विभाग की टीमें पिछले इक्यावन घंटों से तलाशी ले रही हैं और इनकम टैक्स के डिप्टी कमिश्नर मलिक मियां के घर से निकलकर पम्पी जैन के घर पहुंचे हैं और पम्पी के घर पर बुलाया गया, आपको बता दें कि बढ़ई को ही बुलाया गया है और आयकर विभाग के अधिकारियों ने देर रात पम्पी को लेकर उनकी फैक्ट्री, कोल्ड स्टोरेज समेत अन्य कई जगह पर छानबीन भी की थी और कुछ ही देर में पम्पी जैन को लेकर बाहर निकल सकती है। इनकम टैक्स, टैक्स की टीम ये भी कहा जा रहा है और इसे देखते हुए ही छापेमारी में सुरक्षा इंतजाम देख रही पुलिस टीम को सतर्क कर दिया गया है। आयकर विभाग के सूत्रों के मुताबिक पम्पी जैन के मुंबई में मौजूद आवास से दो करोड़ रुपए मिले हैं। वहीं कन्नौज में नकदी के रूप में भी कुछ खास बरामदगी नहीं हुई है। आयकर विभाग को इस कार्रवाई के दौरान कन्नौज और कानपुर में खातों में विदेश खासकर खाड़ी देशों से पैसों का लेन देन पता चला है और इस कार्रवाई को लेकर सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने बीजेपी पर हमला किया है। यूपी चुनाव में अब चुनावी वादों और तोहफों पर वार पलटवार हो रहा है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने 300 यूनिट बिजली मुफ्त देने का ऐलान किया और इस प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने भी पलटवार किया। अखिलेश यादव ने अपने चुनावी अभियान में ही मुफ्त बिजली के वादे का स्विच ऑन किया तो असर बीजेपी के खेमे में भी हुआ। रामपुर में सभा कर रहे योगी ने पलटवार का करंट अखिलेश को दिया और अखिलेश यादव ने ट्वीट किया, नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। अब बाईस में न्यू यूपी में नई रोशनी से नया साल होगा और 300 यूनिट बिजली फ्री और सिंचाई बिल माफ होगा। नए साल पर सबको अमन चैन खुशहाली दे और सपा सरकार आएगी और 300 यूनिट फ्री घरेलू बिजली और सिंचाई की बिजली मुफ्त दिलवाएगी। 22 में बाईसी के इस वादे पर योगी आदित्यनाथ ने सवाल उठाते हुए कहा कि कुछ देर पहले मैं पढ़ रहा था कि बबुआ आज कुछ बोल रहे थे और वो सरकार आने पर मुफ्त में बिजली देने की बात कर रहे थे। अरे जब आप बिजली ही नहीं देते थे तो मुफ्त में बिजली कहां से दोगे? साथ ही योगी पहले घंटों तक बत्ती गुल रहने और अपनी सरकार में 24 घंटे बिजली फुल रहने का दाव चल रहे हैं। वहीं विपक्षी दल सस्ती और मुफ्त बिजली का मुद्दा उछालकर योगी सरकार को जोर का झटका और जोर से देने की तैयारी में है। राज्य में आम आदमी पार्टी पहले ही सरकार बनने पर 300 यूनिट बिजली मुफ्त देने का ऐलान कर चुकी है।
भोले की नगरी काशी में नए साल के पहले दिन नया वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम किया। एक साल आपको बता दें कि एक साथ ही एक सौ एक हजार आठ शंख वादकों में ही बाबा विश्वनाथ धाम में शंख वादन किया गया और इस अनूठे और अद्भुत आयोजन में ही ब्राह्मण, बटुक और विदुषी और युवाओं ने ही एक सुर में शंख बजाया। शंख वादन के इस अद्भुत आयोजन से पूरा काशी विश्वनाथ धाम शंख की ध्वनि से गूंज उठा और समाज के कई वर्ग के लोग इस अनूठे आयोजन के साक्षी बने और श्री काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण के अक्सर आपको बता दें कि अवसर पर ही आयोजित नव्य काशी भव्य काशी दिव्य काशी कार्यक्रम के तहत ये आयोजन किया गया है। इसमें उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जिलों के अलावा अन्य राज्यों से भी लोग शामिल हुए। सरकार में पर्यटन राज्य मंत्री नीलकंठ तिवारी ने बताया कि यह कार्यक्रम अपने आप में अद्भुत और अनूठा है। जब भी किसी काम की शुरुआत शंख वादन से की जाती है तो उसकी शुरुआत अच्छी होती है। नए साल की शुरुआत भी इसी शंख वादन से किया गया है, जिसमें 1000 से ज्यादा लोगों के शंख वादन किया, जो अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड है। क्षेत्रीय संस्कृत केंद्र के प्रभारी डॉक्टर सुभाष चंद्र यादव ने बताया कि शंख वादन में 350 शंख वादकों के वर्ल्ड रिकॉर्ड की जानकारी विभाग को है। उसी को देखते हुए आज काशी विश्वनाथ धाम में एक हजार इक्यावन शंख वादकों द्वारा शंख का वादन किया गया है, जिसकी हम लोगों ने ड्रोन और अन्य माध्यमों से वीडियो भी शूट कराया है। नियम अनुसार वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए आगे की प्रक्रिया की जाएगी। उत्तर प्रदेश का सियासी दंगल लगातार वार पलटवार नए बयानों का गवाह बनता जा रहा है। एक तरफ बीजेपी फिर से चयन करने बनने के लिए प्रदेश को वोटर्स के सौगातों का पिटारा खोल रही है, तो दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी सरकार पर लगातार तंज कस रही है। और इस सब के बीच हैदराबाद से आकर ही यूपी के सियासी गलियारों में ताल ठोक रहे ओवैसी पर भी नजरें टिकी हुई हैं। ओवैसी न सिर्फ बीजेपी बल्कि समाजवादी पार्टी को भी अपने निशाने पर लेते रहे हैं और कई बार रैलियों में तीखी बयानबाजी और उसके जवाब में पलटवार करते हुए भी दिखाई दिए हैं। लेकिन जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे ओवैसी भी शायद अपनी चुनावी रणनीति बदलते दिख रहे हैं। हाल ही में एक हिंदी टीवी चैनल के साथ ही बात करते हुए ओवैसी ने समाजवादी पार्टी को लेकर कुछ ऐसा कह दिया जो चर्चा का विषय बना हुआ है। इंटरव्यू के दौरान एसपी से गठबंधन के सवाल पर ओवैसी ने कहा कि मोहब्बत कभी भी एक तरफा नहीं हो सकती। उन्होंने एसपी पर वार करते हुए कहा कि सत्ता पाने के लिए बाद ही समाजवादी पार्टी मुस्लिमों को भूल जाती है और हम फसाद में मारे जाते हैं और हमारी लाशों पर सत्ता आपको मिलती है।
नए साल के जश्न और कोविड नियमों की अनदेखी की वजह से कोरोना के मामले और बढ़ने लगे हैं। इस बीच बीते कई दिनों से जहां गौतम बुद्ध नगर में कोरोना के रिकॉर्ड मामले सामने आए आए थे और वहीं पिछले 24 घंटे में गाजियाबाद ने आपको बता दें कि गौतम बुद्ध नगर को भी कोरोना संक्रमण में मामलों के पीछे छोड़ दिया है। पूरे उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा कोरोना के मामले गाजियाबाद जिले से सामने आए और लेकिन सक्रिय मामलों में अभी भी गौतम बुद्ध नगर सबसे आगे है। गाजियाबाद में पिछले 24 घंटे में पचासी लोग कोरोना संक्रमित हुए हैं और जिले में चार मरीज स्वस्थ भी हुए हैं और एक्टिव मरीजों की संख्या एक सौ अट्ठानवे है। इसके साथ ही कई दिनों में संक्रमित मरीजों की संख्या में सबसे आगे गौतम बुद्ध में आपको बता दें कि गौतम बुद्ध नगर में ही पिछले 24 घंटे में इकसठ नए मामले सामने आए और जिले में 10 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं और एक्टिव मरीजों की संख्या 244 है, जो अभी भी सबसे ज्यादा है। तीसरे नंबर पर अट्ठावन नए मामलों में ही आपको बता दें कि लखनऊ से सामने आए हैं, जहां चार मरीज स्वस्थ हुए हैं और 206 एक्टिव मामले हैं। बढ़ते कोरोना के मामलों की रेस में अब मेरठ भी आ चुका है। 48 नए मामलों के साथ ही मेरठ चौथे नंबर पर है। यहां पर दो मरीज स्वस्थ हुए हैं और 106 एक्टिव कोरोना के मामले हैं। वहीं अगर उत्तर प्रदेश की बात कर ले तो उत्तर प्रदेश में भी 24 घंटे में कोरोना के तीन सौ तिरासी मामले सामने आए हैं और 31 लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं और किसी भी इससे मौत नहीं हुई है, ऐसी भी खबर सामने आई है। वहीं पूरे प्रदेश में फिलहाल 1211 कोरोना के सक्रिय मामले हैं और पिछले 24 घंटे में सैंतीस ऐसे भी जिले हैं जहां कोरोना का एक भी मामला सामने नहीं आया है।